नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Mobile Pathshala के YouTube channel पे। कैसे आप सभी लोग? एमटीएस का पेपर खत्म हुआ। एमटीएस के पेपर खत्म होने के जस्ट तुरंत बाद ही बहुत सारे लोग, आपको पता है कि पेपर खत्म होने के बाद ही सभी लोगों ने कट ऑफ पे वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया। बहुत सारे लोगों ने तो वीडियो तब बनाना स्टार्ट कर दिया जैसे ही आंसर किया उसके एक घंटे के बाद। उन्होंने कहा कि हमने सारा डेटा एनालिसिस कर लिया, हमने वोटिंग वोटिंग करा लिया पता नहीं कहाँ कहाँ से, और इसके बाद डेटा आ गया और हमने इस डेटा के हिसाब से आपको कट ऑफ बता दिया बिना किसी एनालिसिस के। और आप देखो उनकी वीडियोस पे आप 20 20 25 25 लाखों लाखों व्यूज हैं। यार हमने पूरा 24 घंटे का टाइम लिया, बढ़िया से एक एनालिसिस किया, यूट्यूब पे हर एक वीडियो को खंगाला, उनके हर एक कमेंट को चेक किया, सिंसियरली बता रहा हूँ, हर एक कमेंट को चेक किया कि वो बच्चे जो अपना सीरियस जो रियल नंबर अपना वहां पे कमेंट कर रहे हैं वो सारे नंबर हमने देखे। हमारे ऑफलाइन जो हम पढ़ाते हैं वहां सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे वहां पे गए थे एग्जाम देने और वो बच्चे अपने एक्सपीरियंस को हमारे साथ उन्होंने शेयर किया, कितना क्वेश्चन उन्होंने किया था या कैसा पेपर आया था, पेपर का लेवल क्या था, इन सभी को ध्यान में जब रखा जाएगा तभी तो आखिर पता चलेगा कि पेपर का लेवल क्या था और कट ऑफ कितना बनेगा। इन सभी चीजों का एक कंप्लीट एनालिसिस लेके मैं आप सभी के सामने हाजिर हूं। वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि कट ऑफ जो भी मैं बताऊंगा, आज तक जितनी कट ऑफ बताता आया हूं उससे कम कट ऑफ कभी नहीं गई बालक, उससे थोड़ा सा एक दो तीन नंबर या चार नंबर ज्यादा ही कट ऑफ गई है हमेशा, कम कभी भी कट ऑफ नहीं गई है। इसका मतलब ये कि जिन बच्चों का इससे कम कट ऑफ है वो बच्चे निराश ना होए, किसी और एग्जाम की तैयारी करें, किसी एसएससी की किसी दूसरे एग्जाम की तैयारी करें, क्योंकि एसएससी लगातार पेपर देता जा रहा है। आप सभी को ये बात पता है, ठीक है मेरे भाई। तो स्टार्ट करते हैं। आप सभी मेरे सामने देख सकते हो कि हम बेस्ट कट ऑफ एनालिसिस करेंगे। बेस्ट कट ऑफ यानी आज तक के इतिहास में कि जितने भी लोग जिस जितना भी कट ऑफ वाली वीडियो बना रहे हैं उनसे बेस्ट ही आपसे एनालिसिस देंगे, ठीक है मेरे भाई। आइए स्टार्ट करते हैं। आप देखो जरा टोटल वैकेंसी क्या है। तो आप सभी लोग ये बात जानते हैं इस बार SSC mts में बहुत कम वैकेंसी है कि पंद्रह हजार, सॉरी पंद्रह हजार नहीं है, मुंह से निकल गया, समझना नहीं, पंद्रह सौ अंठावन वैकेंसी है इस बार, बात आई समझ में। और इस पंद्रह सौ अंठावन वैकेंसी को भरने के लिए कुल मिला के 26 लाख फॉर्म भरे गए थे। लेकिन 26 लाख फॉर्म अगर भरे गए थे तो कितने लोगों ने पेपर दिया? तो पेपर कुल दिया 12 लाख लोगों ने, यानी कि फॉर्म फिलअप का टोटल 46%। आप सभी लोग मैथ्स के स्टूडेंट हैं तो आप सभी लोग समझते होंगे कि 46% लोगों ने कुल मिला के फॉर्म भरा, I mean छियालीस लाख लोगों ने फॉर्म भरा और कुल मिला के 12 लाख लोगों ने पेपर दिया। मेरी बात आई समझ में आई बाबू? पेपर का लेवल क्या रहा? याद रखना पेपर का जो लेवल था वो मॉडरेट टू हार्ड था, याद रखो भाई, मॉडरेट टू हार्ड। मैं मॉडरेट टू हार्ड क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि आप ध्यान से मेरी बात समझना, मैथ्स और रीजनिंग, रीजनिंग इन पे तो कोई काम होना नहीं है। जो भी काम होना आपका जीएस और इंग्लिश पे होना है।
इंग्लिश तो वैसी आ रही है जैसे पहले आ रही थी, इंग्लिश तो ठीक है, लेकिन ये जो जीएस वाला पोर्शन ना, ये कसम से, अब एक बच्चा मेरे पास खुद आया था चल के, उन्होंने बोला कि पेपर ऐसा घुमाया कि हमें कुछ समझ ना आया, और मैंने खुद सीरियसली बहुत सारे क्वेश्चंस देखे थे। यानी अगर इसमें आपके कुल मिलाकर के अगर 25 क्वेश्चन है तो जहां तक मैं समझता हूं तो बच्चा 15 से भी कम करके आ रहा है। जिसका पेपर बहुत अच्छा हो रहा है उसको तो बहुत बहुत बधाई, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। जहां तक मैंने देखा 15 से भी कम करके आ रहा है, यहां पे स्कोरिंग वो कर ले रहा है अच्छा, लेकिन जीएस में स्कोरिंग कम हो रही है उसकी। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं ना कि फिर पेपर का लेवल मॉडरेट टू हार्ड ही है। जिस बच्चे का पेपर मॉडरेट आ गया वो बढ़िया क्वेश्चन कर लेगा, जिसका पेपर हार्ड आ गया वो 15 से नीचे चला जाएगा। आइए, ये हो गया लेवल। अब आइए मेरे भाई, लेवल अगर आप जान लिए हैं तो आप इस कट ऑफ को देख लीजिए। कट ऑफ यही रहने वाली है। मैं एक बार आपको एक बार पढ़ के बता देता हूं कि यूआर की जो कट ऑफ होगी, यूआर यानी जनरल जिसको बोलते हैं, वो 115 से 118 के बीच रहने वाली है। याद रखना 115 से 118 के बीच रहेगी, हमेशा याद रखना, ये कंफर्म है। हवलदार की पोस्ट के लिए जिन बच्चों ने अप्लाई किया उनकी भी सेम कट ऑफ रहेगी। मेरी बात आई समझ में? 110 से 114 के बीच आपकी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ रहेगी, ये भी बिल्कुल एकदम पक्की बात है। ओबीसी की जो कट ऑफ रहेगी वो 113 से लेके बाबू 116 के बीच रहेगी, एकदम पक्की बात है ये सब सारी चीजें। एससी की जो कट ऑफ रहेगी बालक वो रहेगी 107 से लेके 112 के बीच, 100% ये बिल्कुल ट्रू है। और एसटी की जो कट ऑफ रहेगी वो 100 से लेके बाबू 105 के बीच है। ये आपका मैंने कट ऑफ रिवील कर दिया है, आप जाइए आराम से, ठीक है ना। और जिन बच्चों का इतना कट ऑफ, जिन बच्चों का इतना मार्क्स है वो सारे बच्चे नेक्स्ट फेज की तैयारी करें, और जिन बच्चों का कट ऑफ इससे कम आ रहा है तो अनफॉर्चुनेटली उनको किसी और एग्जाम को देखने की जरूरत है, किसी और एग्जाम में वो प्रिपरेशन करें, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, छोटी सी वीडियो है, आप सभी लोग इसको लाइक करो, शेयर करो और ज्यादा से ज्यादा मेरे भाई शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, ठीक है। Thank you so much. आप सभी के बेहतर भविष्य के लिए Mobile Pathshala दिन रात काम कर रहा है। आप फर्दर क्लासेस के लिए Mobile Pathshala ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much, bye, take.